हेलो, हाय, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका फिर से एक बार SUPER MCK यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको दो बातें बताने वाले हैं। सबसे पहला बात जो होगा, beltron k gst से संबंधित होगा, यानी कि beltron के जो candidate हैं उनको जो सैलरी मिलता है तो उनमें जो G S T कटता है अठारह परसेंट वाला, उसके बारे में बताने वाले हैं। और दूसरा जो है, एक डिस्ट्रिक्ट से अधियाचना गया हुआ है तो उसके बारे में बताने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, आपको दोनों बातें आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा कि हम अपने चैनल पे बेल्ट्रॉन से जुड़ा हुआ हर एक प्रकार का अपडेट लाते रहते हैं। तो यहाँ पे जो आज आपको अपडेट बताने वाले हैं वो बेल्ट्रॉन से जुड़ा हुआ है। दोस्तों, आज से काफ़ी समय पहले हम, ए, जो दोस्तों आज से पहले बहुत पहले हम एक वीडियो बनाए थे जिसमें कि हम बेल्ट्रॉन का जो सैलरी है उस पर हम वीडियो बनाए थे कि बेल्ट्रॉन में सैलरी मिलता है वो कैसे कैसे कटता है और इन हैंड कितना मिलता है। तो उसमें भी कुछ लोग कमेंट करके पूछे थे कि बेल्ट्रॉन में जो G S T कटता है वो गलत है और बहुत ज़्यादा G S T कटता है। तो इसी के रिगार्डिंग में आज एक लेटर निकला हुआ है, तो इसीलिए हम इस वीडियो को लेकर के आए हैं और वो लेटर आपको दिखाते हैं। चलिए सबसे पहले जो G S T वाला बात है उसमें ले चलते हैं और वो लेटर को दिखाते हैं आपको। यहाँ पे देखिए लेटर जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा और इस लेटर को हम आपको साथ साथ पढ़ करके बताएंगे। वैसे तो अगर हम जो भी लेटर आपको यहाँ पे शो करते हैं तो उसमें पढ़े हम पढ़ लेते हैं और उसका जो भी इम्पोर्टेंट बात होती है उसको हम बता देते हैं, लेकिन इसमें हम सारी बात को पढ़ेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आप लोग पेशेंस रखिएगा और अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए यहाँ से सब शुरू करते हैं बताना आपको। यहाँ पे देखिए जो भारतीय लेखा तथा लेखा परीक्षा विभाग और कार्यालय, यहाँ पे देख रहे हैं कि लेखा परीक्षा का जो कार्यालय है यहीं से ये लेटर निकाला गया है। और यहाँ पे देखिए हिंदी में लिखा हुआ है और इसके नीचे इंग्लिश में लिखा हुआ है, आपको दिखाई दे रहा होगा। अब यहाँ पे इनका जो है लोगो है, ताकि आप लोग ये मत कहिएगा कि ये फेक है। यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ पे लिखा हुआ है कृपया जवाब इस मूल प्रति के साथ लौटाया जाए, यानी कि ये जो लेटर लिखा हुआ है ये इसमें सवाल किया गया है किससे, तो बेल्ट्रॉन से सवाल किया गया है और ये पूछा और इसमें जवाब मांगा गया है। यहाँ पे आप तारीख देख सकते हैं, तेईस तारीख आठवां महीना दो हज़ार इक्कीस का ये तारीख यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे ऑडिट मेमो नंबर, और ये मेमो नंबर यहाँ पे दिखा दिया हुआ है। अब यहाँ पे आती है एक इंपॉर्टेंट बात, G S T, यही जो है हम लोग के भी सोच रहे हैं और जो भी बेल्ट्रॉन के candidate हैं उनमें G S T जो है अठारह परसेंट करता है। आप लोग को पता होगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता तो जान लीजिए कि बेल्ट्रॉन के जो भी candidate का सैलरी मिलता है उसमें से अठारह परसेंट यानी कि बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ही सैलरी कट जो है G S T kat jata है अठारह परसेंट, तो जो कि अपने आप में सैलरी के मुताबिक बहुत बड़ा अमाउंट होता है, जो कि बिल्कुल गलत बात है। और इसी के कारण यहाँ पे है एक लेटर, लेटर जो है जारी किया हुआ है, नोटिस जो है यहाँ पे लिखा हुआ है GST के तहत अधिसूचना का अनुपालन नहीं करने के कारण विभाग को दो दशमलव तीन एक करोड़ रुपए की हानि, यानी कि जो है लगभग ढाई, यहाँ पे जो है दो दशमलव तीन एक, यानी कि इतना जो करोड़ रुपए है इतना का हानि हुआ है। अब यहाँ पे देखा लिखा हुआ है अधिसूचना संख्या बारह ऑब्लिक दो हज़ार सत्रह केंद्रीय दर, यानी कि जो सेंट्रल है उसमें, और दिनांक 28 जून 2017 के अनुसार केंद्रीय सरकार या फिर राज्य सरकार, यानी कि जो बिहार सर जो है तो ये तो राज्य सरकार हो गया, तो राज्य सरकार और संघ राज्य यानी कि जो केंद्र शासित तरह का है वो तो यहाँ पे देखिए हमारा जो बिहार है वो राज्य सरकार में आ रहा है, तो ये यहाँ पे इस बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे जो राज्य सरकार का नाम दिया हुआ और यहाँ पे यदि केवल सेवा की आपूर्ति की जाती है, यानी कि अगर ये जो राज्य सरकार है उसमें अगर किसी भी स्थानीय प्राधिकरण से अगर कोई भी सेवा उपलब्ध कराया जाता है तो उसमें GST जो है लगता है और इसमें जो GST है उसमें छूट प्राप्त होता है। लेकिन साफ साफ यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि कार्य, संविदा सेवा या अन्य सम्मिश्र पूर्तियाँ जैसे माल आपूर्ति शामिल है, इसको छोड़ करके। जब इस बारे में जांच किया गया तो यहाँ पे पाया गया कि कार्यालय के अतिरिक्त यहाँ पे लिखा हुआ है शिक्षा विभाग बिहार पटना के अभिलेख की जांच के क्रम में पाया गया कि शिक्षा विभाग एवं उसके सभी निदेशालयों में नियत पारिश्रमिक पर Bihar state electronic development corporation यानी कि बेल्ट्रॉन, बिहार पटना एवं Bihar state tourism development corporation, यानी कि ये जो दो यहाँ पे जो दो का दिया हुआ है, ये दो सब जो लिमिटेड है बिहार सरकार का जो उपक्रम है इसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। और बोला जा रहा है कि बिहार पटना के माध्यम से क्रमशः data entry operator, IT boy, IT girl, stenographer एवं मोटर वाहन चालक उपलब्ध कराया जाता है। मोटर वाहन जो उपलब्ध कराया जाता है तो यहाँ पे ये जो देख रहे हैं बिहार पटना एवं Bihar state tourism development corporation, इसके द्वारा जो है मोटर वाहन चालक उपलब्ध कराया जाता है। लेकिन बाकी जो यहाँ पे लिखा हुआ है सारा बेल्ट्रॉन के द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। और यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि जिसके लिए विभाग द्वारा उपरोक्त दोनों सर्विस प्रोवाइडर, यानी कि जो बेल्ट्रॉन जो है वो सर्विस प्रोवाइडर है और ये जो है टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ये भी सर्विस प्रोवाइडर सर्विस प्रोवाइडर ही है। तो उन दोनों के लिए सेवारत कर्मियों के लिए प्रति माह पारिश्रमिक एवं उस पर सेवा शुल्क का भुगतान किया जाता है, यानी कि जो पेमेंट मिलता है उसका भुगतान होता है। तो इसके बाद सर्विस प्रोवाइडर द्वारा संबंधित कर्मी को मासिक आधार पर पारिश्रमिक का भुगतान किया जाता है। अभी आपको यहाँ पे पूरी बात समझ में नहीं चली आएगी, थोड़ा सा और नीचे आते हैं। इसके बाद यहाँ पे जांच में आगे लेखा परीक्षा द्वारा देखा गया कि उपरोक्त सर्विस प्रोवाइडर, उपरोक्त सर्विस प्रोवाइडर मतलब होगा कि बेल्ट्रॉन और जो टूरिज्म वाला था वो दोनों, तो वहाँ पे दोनों, इन दोनों के द्वारा विभाग को निर्गत विपत्र जुलाई 2017 में कुल विपत्र का 18 परसेंट जी भारित किया जा रहा है। यानी कि जो ये दोनों जो जो प्रोवाइडर है, सर्विस प्रोवाइडर, इन दोनों को 18 परसेंट जी जो है विभाग दे रही है। यानी कि ये जो विभाग पर इतना भार लग रहा है और इतना भुगतान जो है उसको किया जा रहा है। अब यहाँ पे मेन बात लिखा हुआ है, यहाँ पे थोड़ा सा कि चूंकि सर्विस प्रोवाइडर द्वारा राज्य सरकार के अंतर्गत शिक्षा विभाग को केवल सेवा जो है आपूर्ति किया जा रहा है, जो अधिसूचना संख्या बारह ऑब्लिक दो हज़ार सत्रह केंद्रीय कर यानी कि सेंट्रल टैक्स और दिनांक यहाँ पे अट्ठाईस जून दो हज़ार सत्रह के द्वारा जीएसटी से छूट प्राप्त है। वीडियो के अंत में जो भी बातें निकल करके चली आएगी, जो जो पूरा लेटर पढ़ने के बाद जो लेट जो बातें निकल के आएगी वो भी आपको हम बताते बताने वाले हैं। अब चलते हैं इसका दूसरा पेज पे, और दूसरा पेज यहाँ पे लिखा हुआ है, अतः विभाग द्वारा सर्विस प्रोवाइडर के विपत्र पर जीएसटी का भुगतान नहीं किया जाना चाहिए। यानी कि जो भी विभाग बेल्ट्रॉन को जीएसटी दे रही है या फिर जो जो जीएसटी कट रहा है सर्विस प्रोवाइडर के लिए, वो नहीं कटना चाहिए और नहीं होना चाहिए। लेकिन विभाग द्वारा जुलाई 2017 से अभी तक जून 2021 के विपत्र पर जीएसटी का भुगतान किया जा रहा है और इसी कारण जो है कि दो दशमलव तीन एक करोड़ का हानि हुआ है। तो इसमें बेल्ट्रॉन से ये पूछा जा रहा है कि अभी तक जो जब 2017 में ये नियम लागू हो गया था कि इस प्रकार से जीएसटी नहीं कटना है, तो फिर अभी तक क्यों जीएसटी कट रहा है? और यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, इस प्रकार विभाग द्वारा जीएसटी का अनियमित भुगतान किया गया। अनियमित यानी कि नियम के अनुसार नहीं है, और जिस कारण से विभाग को जुलाई 2017 से यहाँ तक जून 21 तक इतना कहानी हो गया। और ये जो विवरणी जो है संलग्न किया गया है। उपरोक्त तथ्यों एवं आंकड़ों को संपुष्ट करते हुए विभाग के मंतव्य से लेखा परीक्षा को सूचित किया जाता है। अब यहाँ पे जो भी बातें पूछी गई है, अब इसका जो है जवाब बेल्ट्रॉन देगी, या फिर जो जीएसटी वाला मामला है उसमें जरूर कुछ ना कुछ सुधार होगा। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि एक अच्छी खबर है कि जीएसटी जो कटता है उसमें कुछ ना कुछ चेंजिंग होने वाली है beltron k candidate के लिए, तो अच्छी खबर है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वरीय लेखा परीक्षा अधिकारी है, यहाँ पे इनका सिग्नेचर है, और यहाँ पे और भी यहाँ पे जो निकासी एवं विपणन पदाधिकारी का सिग्नेचर है, और लेटर यहाँ पे समाप्त होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए इससे निष्कर्ष ये निकल रहा है, बिहार सरकार का जो बेल्ट्रॉन का जो जो सर्विस प्रोवाइडर है इसके बारे, इसका जो जीएसटी है इसके बारे में कुछ ना कुछ बातें चल रही है। तो हो सकता है कि beltron k candidate को जो जीएसटी कटता है या फिर जो भी जीएसटी ज़्यादा कट रहा है तो उसमें कुछ ना कुछ सुधार होने का चांस है कुछ। लेकिन बातें तो आपको पता ही है कि कागज़ पे बहुत सारी बातें होती है, लेकिन उसको हकीकत में, ज़मीनी हकीकत पे आने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। और इसका जवाब बेल्ट्रॉन क्या देती है और इसमें क्या होता है, अगर कुछ भी अपडेट अगर मेरे पास आएगा तो आपको हम ज़रूर अपडेट करेंगे। अब आपको बताते हैं दूसरा अपडेट क्या है। दूसरा अपडेट यहाँ पे आपको दिखाते हैं कि थोड़ा यहाँ पे देखिएगा, समाहरणालय खगड़िया, यहाँ खगड़िया से एक लेटर लेटर जो है निकला हुआ है जिला अधिकारी खगड़िया से, और यहाँ पे सेवा में यहाँ बेल्ट्रॉन को ये लेटर जारी लिखा हुआ है, यानी कि बेल्ट्रॉन को ये लेटर दिया गया है।
ग्राम पंचायत में कार्यपालक सहायक या डाटा एंट्री के रिक्त पदों पर अधियाचना करने के संबंध में ये लेटर लिखा हुआ है। और प्रसंग में पंचायती राज विभाग को ये यहाँ पे दिखा हुआ है तारीख यहाँ पे। और थोड़ा नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखिए साफ साफ यहाँ पे कहने का मतलब ये ये जो पूरा पढ़ने का मतलब ये हुआ कि उनतीस डाटा एंट्री ऑपरेटर या कार्यपालक सहायक की ज्वाइनिंग जो है होने वाली है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि उपरोक्त संख्या के अनुरूप, यानी कि जो उनतीस जो है यहाँ पे उनतीस संख्या के जो पद है उसके विरुद्ध कार्यपालक सहायक या डाटा एंट्री ऑपरेटर का पदस्थापन करने की कृपा करें। और यहाँ पे जिलाधिकारी खगड़िया का जो है सिग्नेचर है। तो अब इस आप लोग कहिएगा कि इसमें कार्यपालक सहायक का होगा या फिर beltron k candidate का। तो यहाँ पे देखिए ऊपर में जो लिखा हुआ है कि बेल्ट्रॉन को ये लेटर लिखा गया है, तो इस मतलब इसका मतलब ये हुआ कि beltron k candidate का ही इसमें ज्वाइनिंग होगा। दोस्तों यही एक अपडेट थी आप लोगों के लिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।